Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम Phlox Plant के बारे में बात करेंगे, जो कि एक ब्यूटीफुल Winter Flowering Plant है। वैसे तो ये Winter Flowering Plant है, लेकिन ये पौधा अप्रैल तक आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग दे देगा और जैसे जैसे गर्मियाँ आती जाएंगी, ज़्यादा गर्मी, ये पौधा ख़त्म हो जाता है। तो ये पौधा इसलिए शेयर करना चाहते थे क्योंकि सीड से ग्रो किए हुए सभी पौधों की फ्लावरिंग केयर टिप्स हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं, बस यही पौधा रह गया था। तो ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को जो ओले की बारिश हुई थी उसमें ये पौधे बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे। तो बहुत अच्छे चल रहे थे पहले, लेकिन ओलों से ये बिल्कुल बेकार हो गए थे। ओलों की बारिश आपने देखी ही होगी, हमने वीडियो शेयर की थी, उसमें बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। तो पहला फूल जो इसका खिला था उसमें आठ से नौ पंखुड़ियाँ थीं। वैसे इसके एक फूल में पांच पंखुड़ियाँ होती हैं जिनसे आप पहचान कर सकते हैं। वैसे ये विंका की तरह लगता है, बिल्कुल सदाबहार की तरह इसका फूल, लेकिन विंका में सिंगल फ्लावरिंग होती है और इसमें इस तरह से गुच्छे में फ्लावरिंग होती है। इसमें डिफरेंट कलर्स आते हैं और मिक्स शेड भी आते हैं, डबल कलर भी आते हैं। आपको जो अच्छा लगे आप ग्रो कर सकते हैं। इस पौधे की खासियत है कि ये कटिंग से भी ग्रो हो जाता है। बस आपको लीफ नोड, जो कि जहाँ से पत्तियाँ निकल रही होती हैं, वो पोर्शन सॉइल में कवर करना होता है सॉइल से, तभी उसमें रूट्स बनती हैं। किसी भी कटिंग को आप ग्रो करें तो उसका जो लीफ नोड होता है, जहाँ से पत्तियाँ बनती हैं, वो ज़रूर कवर कर दीजिए सॉइल में, क्योंकि वहीं से ही उसमें जड़ें निकलती हैं। तो धीरे धीरे इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती जा रही है, बहुत खूबसूरत फूल आ रहे हैं। इस पौधे में आप पिंचिंग करते हैं तो थोड़ी फ्लावरिंग लेट हो जाएगी, लेकिन कोई बात नहीं, जब आपको इसमें फ्लावरिंग मिलेगी तो बहुत ज़्यादा मिलेगी, क्योंकि उसमें ज़्यादा टहनियाँ आ जाएंगी। तो इस तरह से इसमें धीरे धीरे बहुत अच्छी फ्लावरिंग हमें मिल रही है। तो ये पौधे हमने फोर टू फाइव इंचेस के पॉट में लगाए हुए हैं, जैसे कि हमने दूसरे सीजनल प्लांट्स भी आपके साथ शेयर किए हुए थे। बड़े पॉट में तो सब ग्रो करते हैं, लेकिन क्या छोटे पॉट्स में भी ये पौधे चल जाते हैं, तो ये शेयर करना चाह तो इसमें ये छोटे पॉट में भी बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। Fertilizer भी हमने इसमें बहुत ज़्यादा नहीं दिया है। एक बार जब सॉइल मिक्सचर तैयार किया था तब हमने इसमें गोबर की खाद ऐड की थी, वही, या फिर आप कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हमने हर वन मंथ पे केवल दो बार, एक एक मंथ के बाद दूसरे मंथ पे इसमें लिक्विड सरसों की खली का Fertilizer ऐड किया था, जो कि लिक्विड Mustard Cake Fertilizer होता है। तो फ्लावरिंग के टाइम पे आपको सीजनल प्लांट्स में कोई Fertilizer ऐड करने की ज़रूरत नहीं होती है। जैसे गुड़हल और गुलाब इन जैसे पौधे हैं, इनको आप फ्लावरिंग के टाइम भी Fertilizer दे सकते हैं, लेकिन सीजनल प्लांट्स जितने भी होते हैं उसमें आप कभी भी फ्लावरिंग के टाइम पे Fertilizer ऐड ना करें। तो इस तरह से बहुत अच्छी फ्लावरिंग है। इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। जैसे आप पिंचिंग करते हैं तो उसमें छोटी कटिंग जो आपको मिलती है उससे भी ये पौधा तैयार हो जाता है। लीफ नोड का ध्यान रखिए, लीफ नोड को सॉइल से कवर करिए। Mustard Cake का Fertilizer हमने बताया हुआ है आपको, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। सभी सीजनल प्लांट्स में आप हल्की नमी बनाकर रखिए, जिससे प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और धूप, इसको दो से तीन घंटे की धूप भी मिल जाती है तो भी ये पौधा बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, और ज़्यादा धूप भी मिल जाती है तो कोई बात नहीं। तो इस तरह से इसमें पुराने फूल सूखने लगे हैं। अगर आपको इसके सीड्स नहीं बनाने हैं इस पर सीड्स, तो आप इनके पुराने फूलों को हटा सकते हैं।
तो ये एक पॉट है जो कि लास्ट ईयर का है, हमारे एक रिलेटिव का है। तो उन्होंने इसको ट्वेल्व इंचेस के पॉट में लगाया हुआ था। तो इसमें भी देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। थोड़ा हमारा पौधा ओलों से डिस्टर्ब हो गया तो उसका जो साइज़ है, शेप है, वो थोड़ा बिगड़ गई थी। लेकिन ये पौधा लास्ट ईयर का है जो कि काफ़ी खूबसूरत है। तो देखिए इसमें कितनी सारी शाखाएं आ रही हैं। तो पिंचिंग से ये फ़ायदा होता है कि आप पिंच करते हैं तो उसमें बहुत सारा सारी ब्रांचेज आ जाती हैं और उसमें ज़्यादा फ्लावरिंग होती है। तो ये कलर भी बहुत खूबसूरत है। इस तरह से आप इसके पौधे, इसमें वैरायटी भी बहुत आती हैं, जिसमें छोटी पत्तियां भी आती हैं, बड़ी पत्तियां भी आती हैं। तो ये वाली जो वैरायटी है वो हमारी वाली वैरायटी से थोड़ी चेंज है। तो जो भी आपको अच्छा लगे आप ले सकते हैं। तो हमारा तो विंटर पैक में वही सीड्स आए थे, तो काफ़ी अच्छा लगा, कलर भी अच्छा निकला हमारा और पौधे भी काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर रहे थे। तो इस तरह से आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है या कोई भी क्वेश्चन है तो ज़रूर पूछिए कमेंट बॉक्स में। Instagram page पर पूछ सकते हैं, Facebook पेज पर पूछ सकते हैं और वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और सूखे फूलों को हटाते रहें अगर सीड्स नहीं चाहिए और सीड्स बनाने हैं तो इनको बिल्कुल भी ना हटाएं। Thank you.